Hello my dear students, आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही शानदार जबरदस्त होंगे और आप लोग अपने letter writing, एप्लीकेशन राइटिंग पर प्रॉपर ध्यान दे रहे होंगे और आप लोग उसे बना रहे होंगे अच्छे से, ठीक है ना। अब देखो, आपको लोगों के लिए मैं प्रीवियस ईयर से एक letter writing उठा के लेके आया हूं जो बहुत बार exam में आया हुआ है और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ पर लिख लेना मोस्ट आईएमपी। ये क्या आप लोगों का मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। अगर आप 12th class में हो या 11th में हो तो आपको ये तो देखने ही देखने मिलता है। आजकल तो ये 10th class में भी आप लोगों से पूछने लगा है, ठीक है ना। 10th, 11th और 12th, ये तीनों क्लास के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन एक बार रीड करो। You are Rakesh Pandey, residencing at 69 Sainath colony, Barwani. ये प्लेस का नाम याद रखना, बड़वानी प्लेस में है ये। और राइट अ letter, letter आपको लिखने बोला है, letter लिखना है आपको to complain to the supervisor. Complain करना है किसको? सुपरवाइजर को, MP electricity board. जैसे इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बताया जा रहा है तो आपके दिमाग में एक ही चीज आ रही है कि भाई लाइट जो है ये बार बार कट हो जा रही है, आ रही है फिर से जा रही है, इसी कारण से ये letter तैयार किया गया है, ठीक है। तो बड़वानी में क्या हो रहा है, regarding the frequent breakdown electricity, तो बार बार लाइट क्या हो रही है, कट जा रही है। तो सप्लाई इन your area, आपके एरिया में क्या हो रहा है, आप बड़वानी रहते हो, आपका नाम है राकेश पांडे, आप जहां पर रहते हो उस लोकेशन का नाम क्या है, 69 साईनाथ कॉलोनी है, और आपके एरिया में बार बार इलेक्ट्रिसिटी कट जा रही है। इसी के रिगार्डिंग आपको कंप्लेंट करना है। किससे करना है? Supervisor of MP electricity board का जो भी सुपरवाइजर है उनको आपको क्या करना है, कंप्लेंट करना है, और उसी के लिए आप ये letter लिख रहे हैं। क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया। अगर क्वेश्चन आपको समझ में आ जाता है ना तो मैं आपको बोलूंगा कि आपकी 30% चीजें यहीं से कवर हो गई, ठीक है ना। अब देखो letter बनाएंगे कैसे, तो आपको मैं बहुत ही सरल तरीका यहाँ पर बताने वाला हूँ। सरल यानी एकदम सरल तरीका। मैं आपको कभी रिकमेंड नहीं करता कि आप लोग हार्ड वाला तरीका फॉलो करो और आप लोग अपने नंबर के लिए भाई तरस खा जाओ पूरा, याद करने के लिए रट्टाफिकेशन स्टार्ट कर दो, नहीं, ऐसा नहीं करना, ठीक है ना। देखो एक बार रीड करते हैं। You are Rakesh Pandey, आप क्या हो, राकेश पांडे है, आप जहां रहते हो मैंने आपको बता दिया। तो आपको पता है letter कैसे लिखते हैं। सबसे पहले लिखोगे राकेश पांडे जो है, ठीक है ना, साईनाथ कॉलोनी बड़वानी, 6 अप्रैल 2000। अगर आप 2024 में लिखते हैं तो आप 2024 कर देंगे। यहाँ पर आप 2 लिखेंगे। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो 2 लिखते हैं तो 2 में उस पर्सन का नाम लिखा जाता है या उस व्यक्ति के बारे में बताया जाता है जिसे हम भेज रहे हैं, जिसे letter हम भेज रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आपने क्या लिखा, अपने बारे में लिखा। यहाँ पर आपने किस के बारे में लिखा, अपने बारे में लिखा, ठीक है ना। अब इस जगह पे आप किसके बारे में लिख रहे हो, जिसे letter भेज रहे हैं, जिसे भेज रहे हैं, ठीक है ना।
जिसे भेज रहे हो उसके बारे में लिख रहे हैं। To the supervisor MP electricity board Barwani MP, ठीक है ना। बड़वानी कहाँ आता है? एमपी में आता है। देखो तो सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, अभी देखो मैंने यहाँ पर आपको बताया था complaint to the supervisor MP electricity board, तो complaint regarding to frequent breakdown electricity, देखो ये मिल गया आपको फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन इन इलेक्ट्रिसिटी। तो सब्जेक्ट आपको तो क्वेश्चन में एज it is मिल ही जाता है। इसके बाद में आप लिखेंगे सर, इसके बाद में आप क्या लिखोगे, देखो ये लाइन बड़ी कॉमन है, मैंने आपको बताया कि letter में जब कभी भी आप किसी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग किसी ऑफिसर को letter भेजते हो तो आप एक लाइन जरूर डालते हो, क्या? I would like to draw your attention. बड़ी प्यारी सी लाइन है ये और मेरी फेवरेट भी बन चुकी है ये, तो आपको बता बता के ये लाइन याद रखना हमेशा के लिए क्या था, I would like to draw your kind attention to the frequent breakdown of electricity in our locality. ये तो आपका सब्जेक्ट ही लिख दिया हमने, बस हम क्या कह रहे हैं कि उस सब्जेक्ट के ऊपर आप उनका ध्यान आकर्षित करना चाह रहे हो। तो I would like to draw your attention का मतलब क्या होता है, मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। इसका मतलब क्या होता है, मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। क्या आकर्षित करना चाहता हूं, किस प्रॉब्लम के against? Electricity in your area breakdown, electricity जो ब्रेकडाउन हो रही है उसके रिगार्डिंग, ठीक है ना। अब आगे रीड करो, the electricity goes off 5 और 6 टाइम्स, कितने बार जा रही है भाई, 5 से 6 बार जा रही है, आप ऐसे बता रहे हो, ठीक है। During the pace of 24 hour, आप इस 24 आवर को ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है ना, 24 आवर, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हो। तो आपने क्या बताया, जो इलेक्ट्रिसिटी है वो दिन में 5 से 6 बार जा रही है 24 घंटे के अंतराल में, ठीक है। This cause great inconvenience to the resident of the locality, especially young child who are busy with their studies at night. देखो इस केस यानी कि इस प्रॉब्लम के कारण क्या हो रहा है, जो लोग वहां पे रह रहे हैं लोकेलिटी यानी कि जो लोग वहां पे रह रहे हैं स्पेशली उन्हें प्रॉब्लम हो रही है। और दूसरा किनको प्रॉब्लम हो रही है, यंग चिल्ड्रन यानी कि जो बच्चे हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं अपनी स्टडीज में बिजी हैं, लेट नाइट को जो स्टडी करते हैं, नाइट में जो स्टडी करते हैं, उनको प्रॉब्लम हो रही है। तो आपने पहले क्या बताया, दिन में कितने बार जा रही है, 5 से 6 बार लाइट जा रही है। दूसरा बताया किन्हें प्रॉब्लम हो रही है, तो भैया यंग बच्चों को प्रॉब्लम हो रही है जो रात को पढ़ाई करते हैं, ठीक है। चलो आगे देखो, I believe that there is some defects with the electricity wiring which cause the breakdowns. तो आप बता रहे हो कि मैं बिलीव करता हूँ, बिलीव करना यानी कि मैं मानता हूँ एक प्रकार से, ठीक है ना, मानना। आप क्या मानते हो कि भैया जो सम डिफेक्ट्स है विद the electricity wiring, कुछ वायरिंग में डिफॉल्ट आ गया है, हम भी ऐसा मानते हैं, जिस कारण से क्या हो रहा है, ये ब्रेकडाउन हो रहा है लाइट का, ठीक है, ऐसा आपने मान लिया। I would request you to kind issue direction to your staff for necessary repairs. तो हम I would like फिर से आगे देखो, इसका मतलब है मैं चाहता हूं, यानी कि मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं किससे? आपके स्टाफ से। किससे? आपके स्टाफ से। किसके लिए? इस नेसेसरी रिपेयर के लिए। जो भी वायरिंग का ब्रेकडाउन हुआ है, जो भी वायरिंग टूट फूट गई है, उसको रिपेयर करवाओ और जल्दी से हमारे एरिया में Electricity भेजो। तो मैं इसके रिगार्डिंग क्या करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, ठीक है। फिर आप लिखेंगे thank you, फिर आप लिखेंगे you are faithfully, आपका आभारी राकेश पांडे। राकेश पांडे ही यहाँ पर letter लिख रहे हैं, इसलिए इन the end उन्हीं का नाम आएगा। और आपको एज्यूम करना है कि मैं खुद राकेश पांडे हूं, मैं खुद अपनी प्रॉब्लम्स ऑफिसर के सामने शेयर कर रहा हूं। क्लियर? इतनी बात समझ में आई? तो आपको क्या क्या समझ में आया इस letter से कि भैया पहली लाइन लिखना है उस चीज के लिए आपको अटेंशन, यानी कि उनका अटेंशन करना है, उनको इस बात की ओर आकर्षित करना है। दूसरा, 5 to 6 times आ रही है 24 आवर में लाइट, दूसरी बात ये बताया। फिर बताया प्रॉब्लम किसको हो रही है, यंग चिल्ड्रन को हो रही है, वहां पर रहने वाले लोगों को हो रही है, स्टडी जो रात में करते हैं। ये बात समझ में आई तीसरी लाइन। चौथी लाइन क्या था, आप बिलीव कर रहे हो कि भैया डिफेक्ट होगा किसमें, Electricity वायरिंग में, जिस कारण से लाइट जा रही है। फिर आप क्या कर रहे हो, रिक्वेस्ट कर रहे हो उनसे, क्या कर रहे हो उनके स्टाफ से कि इसको रिपेयर कराएं, ठीक है। तो आपने कितनी लाइंस देखा, ओनली आपने 4 लाइंस देखा है। 4 लाइंस में आपका ये letter तैयार हो गया। अब मैं आपको बोलूंगा ये 4 लाइन याद करना है आपको, बस 4 लाइन याद करो, आपका letter तैयार हो गया, ठीक है। तो ऐसे छोटे छोटे ट्रिक्स और ऐसे ही अच्छे सिस्टमेटिक तरीके से मैं आप लोगों को letter तैयार कराते रहूंगा। आप मुझे कमेंट जरूर करना कि आपको नेक्स्ट letter या फिर जो भी आपके स्टडी से रिगार्डिंग इशू है, जो भी आपको टॉपिक हार्ड लगता है, ठीक है ना, वो आप मुझे कमेंट कर देना। आपका भाई, आपका सर, जो कुछ भी आप मुझे मानते हो, मैं जरूर आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाते रहूंगा और आप लोगों के लिए न्यू वीडियोस लेकर के आता रहूंगा। Okay, so thanks for watching this video. बहुत जल्द मिलता हूं मैं आप लोगों के नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए tata bye, have a good day.